हाँ तो बच्चो स्वागत था एक बार फिर से आप लोग का वर्मान क्लैस्स की यूट्यूब चानल में 11 का सीजनी स्टार्ट हो चुका है अभी आपके लाइट में बड़ा टर्निंग पॉंट आने का समय आ चुका है हैं आप यह decision ले रहे होंगे कि हम science ले है commercial आट से किस लियन में आपको तरह तरह के लोग जो है आपको सैयसन दे रहे हूँगे क्यों साइन्स लोगे तो घंटो घंटो आपको पढ़ना पड़ेगा क्यों हम policymakers लोगे तो इतने तो आप बिल्कुल भी लेट ना करें class 11 को start करने में और अभी मैं आप लोग को आज maths के class से आज शुरुआत करूँगा और maths का एक chapter अभी slaves की ज्यादा चर्चा नहीं करूँगा जब आप थोड़ा पढ़ना ही start कर देंगे तो आप पर detail आपको बताना start करूँगा ताकि आप भी कुछ समझेल लाइक तो हो जाएं तो आज हम लोग जो start करेंगे वो होगा एक numbers related chapter जिसका नाम है yes complex number तो देखी बच्चो हम लोग already पहले बहुत सारे numbers के बारे में उसका नाम या उसकी पहचान का तरीका जान चुके हैं जैसे आप देखे होंगे कि total digits होते हैं 10, 0 से लेके 9 तक फिर number बनना start किया, दो number का सबसे चोटा digit क्या है दो digit का सबसे चोटा number क्या है, सबसे बड़ा number क्या है फिर और भी हमने देखे natural number क्या होता है, whole number क्या होता है, prime क्या है यह सब तरह के number से हमारा जान पचान हो गया और आज हम लोगे एक नए number के बारे में आज study करेंगे जिसका नाम है complex number तो देखी complex number यहाँ पे आपको board पे लिखा दिख रहा होगा complex number जिसका symbol यहाँ पे हम दे चुके हैं z तो complex number का पहचान क्या है तो complex ही पहचान यह इसका form यह होता है z is equals to a plus ib complex का जो form होता है वो होता है a plus ib जहाँ पर इस a को जिसके साथ i नहीं लगा है इसको हम बोलते है real part और यह b जिसके साथ i लगा हुआ है इसको हम बोलते है imaginary part real part और imaginary part तो इन दोनों को add करके इन दोनों के sum से जो number बना उसको हम बोलते है complex number अभी आगे चलके decide हम बताएंगे आपको कि यह क्यों यह form बना लेकिन फिलाल जस्ट आज आज आप कुछ हाँ चला सके है आप question को कुछ solve कर सके है इसके लिए मैं आपको सीधे इसके story पर लेके चलूँगा कि इस number के साथ हम क्या-क्या solving का first step यूज़ कर सकते हैं तो यहाँ पर इसका form आप देख रहे है a plus i b और यह complex का यह आप एक्षा definition तयार कर सकते है the sum of real and imaginary part real और imaginary part के sum को आप क्या बोलेंगे complex number sum अब यह देखिए तो अगर हम यहाँ पर एक number लिख लें two plus three i तो क्या यह complex number होगा क्या तो आप बुलेंगे yes यह complex number होगा क्यों क्योंकि यह sir a plus i b के form में है तो अगर यह a plus i b के form में है तो उसमें a की जगा पर कौन बैठा है two b के जगा पर कौन बैठा है three यानि यह two real part है और three हमारा imaginary part है इसका मतलब यह कि जिसके साथ i लगा होता वो imaginary part जो बीने i का होता वो real part अगर यहाँ पर आपको बोल दिया जाए कि two minus three i क्या यह complex number है तो अभी आप बोलेंगे sir यहाँ तो plus है और यह तो minus दिया हुआ है तो देखिए बच्चो आपको इस तरीके से आपको नहीं देखना है आपको इसके form पर देखना है कि क्या आप इसको इस तरीके से देख सकते हैं क्या तो देखिए आपको यह ऐसा दिखेगा two plus bracket में minus three i ऐसा लिखने के जरुवत नहीं है ऐसा आपको देखने के जरुवत है तो अब यह आपको ऐसा दिख रहा है तो आप देख सकते हैं कि a के जगा पर two है और b के जगा पर minus three है यानि कि इस form में हमारा real part two है और imaginary part minus three है minus देखके आपको confusion में नहीं होना है minus देखके आपको confused नहीं होना है minus अगर किसी के लगा है तो वो उसके value के साथ लगा होगा है अगर यहाँ पर बोला जाए minus two plus six i अगर यह complex number है तो उसके real part की value क्या है आप भी try करें बताएं हमें कि real part की value क्या होगी minus two और imaginary part की value क्या होगी six उसी तरह से और भी example ले ले minus two minus six i यह complex है क्या तो अगर कोई भी इस form में हम देख सकते हैं तो वो complex number है तो इसके real part की value क्या होगी आप भी अपने तरब से try करें आप वीडियो देखते देखते बोल चकते हैं तो इसके real part की value होगी minus two और imaginary part की value होगी minus six तो हम complex number को इस तरह से पहचानने लगे हैं अगर यहाँ पर अगर बोल दिया जाए five क्या ये complex number है क्या तो आप बोलेंगे सर ये तो इस form में नहीं है हम क्या बोलें उस form में रहे जरूरी नहीं है लेकिन उस form में अगर आप convert कर सके या आप देश सके तो वो complex number है तो अगर इस five को आप इस form में देख पाएं या बना पाएं तो ये complex number होगा और जब आप किसी को complex number बोलेंगे तो हम पूछेंगे कि उसके real part की value क्या है उसके imaginary part की value क्या है तो ये देखिए कि ये बच्चो ये भी complex number है क्योंकि इस number को हम लिख सकते है five plus zero i क्या लिख सकते है five plus zero i इसका मतलब ये है कि five हमारा real part है और zero उसके imaginary part है उच्छी तरह सगर हम से पूछा जाए five i क्या ये complex number है क्या अब आप थोड़ा-थोड़ा समझ्य लगे है जी हाँ ये भी complex number है और अगर ये complex number है तो a की value क्या है b की value क्या है तो a की value यानि की real part की value अगर आपका real part नहीं है तो real part zero है और imaginary part जो i के साथ है यानि की five है तो ये complex को आपका पहचानने का तरीका है अगर आपको a plus ib के form में कोई दिखता है तो वो complex number है minus देखके हमें disturb नहीं होना है या अकेला हमें five देखके यानि की अकेला real part को देखके या अकेला imaginary part को देखके मैं confusion में नहीं जाना है confusion नहीं होना है आपको ये देखना है real part, imaginary part यानि की a और b को आप बता सकते हैं और ये एक special type of complex number आपको दिखा जिसमें की imaginary part की value इसमें 0 है और real part की value इसमें 0 है तो हम इसके आधार पर इसका एक नाम रख सकते हैं जैसे इसमें सिर्फ और सिर्फ real part है दूसरे सब्दों में जिसके imaginary part की value 0 है तो ये जो complex है ये है purely real complex number purely real complex number और the complex number whose real part is 0 जिसके real part की value 0 है यानि की जिसमें सिर्फ imaginary part है उसको बोला करते है purely imaginary purely imaginary complex number तो आप ये दो अलग-अलग definition भी अपने copy में लिख सकते हैं कि purely real complex की खूबी क्या है तो इससर जिसकी imaginary part 0 होती वो purely real है और purely imaginary की condition क्या है तो जिसकी real part 0 हो उसको बोलते हैं purely imaginary complex number आप देखिए अगर हम यह बोल दे 5 by 7 plus 2 by 3i क्या ये complex number है तो या ताप बिल्कुल clear cut दिख रहा है कि complex number है और अगर ये complex number है तो इसमें A कौन है और B कौन है तो इसमें A की value है 5 by 7 देखो ये 7 लिखा हुआ है ये 5 by 7 और imaginary part की value क्या होगी 2 by 3 तो अगर आपके पास ये दृष्टी आ चुकी है कि आप A और B को पहचान सकते हैं बता सकते हैं तो आप complex number को पहचान सकते हैं है ना कोई घपरानी के बात नहीं है अब आज जो हम सीखने वाले हैं कि देखिए इस आई में बड़े बड़े गुन है पहला गुन क्या है तो सर्फ ये गुन हमें दिख रहा है कि आई जिसके साथ रहता है उसको हम बोलते हैं imaginary part आई जिसके साथ रहतास को क्या बोलते है imaginary part तो आज हम लोग इस आई को ही study करेंगे आई के बारे में ही study करेंगे और हम इसकी पहचान करेंगे तो आप अगर हो सके तो आप screenshot ले ले ताकि आप जब revision करेंगे तो आपका ये screenshot आपका बहुत काम में आएगा तो ये हमारे complex के पहचान हो गई a plus i b और हमने आपको बताया कि जिसके साथ i लगा होगा वो imaginary part होगा तो चलिए आज हमनों थोड़ा i के बारे में study कर लेते हैं तो सबसे पहले इस i का नाम क्या होता है तो इस i का जो नाम है इसका नाम होता है iota क्या होता है iota और इसकी जो value होती इसकी जो value है वो root के अंदर में आप यहाँ पर एक negative पहली बार देखेंगे और यहीं से यह complex निर्मान होगा था हमने आपको बताया हुआ है कि आपको मैं आगे चल के story बताऊंगा कि actually है कैसे बना यह chapter फिलाल आप value को याद करेंगे तो i हम किसको बोलते हैं i बोलते हैं root under minus 1 को यानि कि root के अंदर negative root के अंदर अगर आपको negative दिखा तो उस negative को ही हम imaginary मनते हैं iota मानते हैं root minus 1 को हमने क्या मना दिया i तो i जो किसी के साथ लग करके उसको क्या बना देता है imaginary तो i की आज आपको पहचान सीखिए आज आप पहचान सीखेंगे कि i का नाम होता है iota और i की जो value होती है वो होती है root under minus 1 आप याद करते चलें और आज हम i की कुछ powers के बारे में पढ़ेंगे जैसे अगर हम यहाँ बोलेंगे कि i equal to root under minus 1 इसका मतलब है कि i to the power 1 is equal to root under minus 1 अगर कोई power नहीं है that is 1 अगर यहाँ पर i square कर दिया जाए तो यहाँ पर आपका root under minus 1 का भी square होगा आप भी copy panel लेके बैठ जाए और यह सारे value को note करते रहें या screenshot लेके बाद में भी note कर सकते हैं तो root minus 1 का अगर square करेंगे तो आपको आज तक यह मिला होगा कि किसी भी negative का square हमें सा positive होता है मगर एक मात्र यहाँ पर आपको यह i iota मिलेगा जिसका square negative होता है होगा तो यहाँ पर इसका root cancel हो जाएगा root cancel होगे क्या हो जाएगा minus 1 तो हमें यह मिलता है i square is equals to minus 1 यह सारे value को आपको याद करना पड़ेगा यदि हम value निकालना चाहें देखिए मैं उपर लिखता हूँ तो i की value आचुकिए root under minus 1 i square की आचुकिए कितनी minus 1 यह आप निकालते भी जाएंगे और साथ में याद करते भी चलेंगे अब हम बात करेंगे i q की i q को आप i square into i भी बोल सकते है i q को आप i square into i बोल सकते है तो अभी हम क्या याद कर चुके हैं कि i square की value है minus 1 तो यहाँ पर हो जाएगे minus 1 into i इसका मतलब क्या हो जाएगा minus i तो इस तरह से आप यह याद रखेंगे i q की value क्या होगी minus i अब यह आपको मैं निकाल के दिखा रहा हूँ उसके बाद सबको line से लिख करके हम लोग सब भी मिल करके याद कर लेंगे बड़े आराम बड़े प्यार से और उसके बाद उसके उपर जितना भी बड़ा power दे दे हम बिलकुल बिना pain touch किये उसके value को बता पाएंगे और उसके बाद i के उपर जितना ही बड़ा power हो आपको कभी कोई confusion नहीं होगा आप आराम से solve कर पाएंगे इसलिए बड़े ध्यान से मेरी सारी बात को सुनते चले और note करते चले तो यह हम याद कर रहे है i is equal to root under minus 1 i square is equal to minus 1 यह i q is equal to minus i और अब देखिए हम यदि i to the power 4 की बात करेंगे तो i to the power 4 को हम i square का holy square भी बहुत सकते हैं तो i square की value है minus 1 तो minus 1 का square यानी की 1 तो यह हमें कमाल का value मिल गया है कि i के power बेदि हम 4 कर दें तो उसका value 1 हो जाता है अब इस 1 में बड़े बड़े गुन है क्या गुन है कि 1 के उपर आप चाहे जितने भी power लगा लें 1 को कोई फरक नहीं पड़ता है दूसरी बात 1 को आप किसी से multiply कर दें जिसमें आप multiply कर रहे है उसको कोई फरक नहीं पड़ता है इसका मतलब इसमें यह दो बड़े बड़े गुन है जिसका आप फाइदा उठाएंगे तो अब आपको यह देखेंगे कि यह जो हमने घेर रखा है यह अपने copy में आप note कर लेंगे कि i की value root under minus 1 i square is equals to minus 1 i q is equals to minus i i to the power 4 is equals to 1 यह उसके बाद और क्या आप याद रखेंगे जरा समझें अगर यह देखें अगर हम बात करेंगे 1 by i की इसकी क्या value होगी 1 by i की value क्या होगी तो देखिए बच्चों दियान से देखिएगा अभी हम इस 1 को क्या बोल चुके हैं तो सरम 1 को i to the power 4 बोल चुके हैं तो अगर यह 1 i to the power 4 है और नीचे i है तो इसका मतलब 1 by i की value वही होगी जो i q की value होगी इसका मतलब इस 1 by i को हम i q भी बोल सकते हैं cancel हो की क्या हो जाएगा i q यानि की 1 by i का value वही होगा जो value i q का होता है और i q की value अभी आप याद कर चुके हैं कि i q की value होती है minus i तो इससे क्या आप यह भी note कर लें कि 1 by i is equals to minus i 1 by i is equals to minus i इसी तरह से आप और भी कुछ values पर याद कर सकते हैं जैसे अगर हम बोलते हैं आप 1 by i square की value क्या होगी थोड़ा सा दिमाग लगाएं अभी आप याद कर चुके हैं कि 1 को हम बोलते हैं i to the power 4 तो आप खुदी सोचे कि अगर आप इस 1 के जगा पर इस 1 के जगा पर आप i to the power 4 यदि पुट करेंगे तो आपका इल्जबरा इतना तो अच्छा होना चाहिए कि आपको पता है कि cancel होके क्या हो जाएगा yes cancel होकर के ये i square ही हो जाएगा i to the power 4 देखिए ये i to the power 4 नीचे i square तो cancel होकर ये i square ही हो जाएगा इसता मतलब 1 by i square के value वही होगी जो कि i square की value होगी और अभी हम याद कर चुके है कि i square की value क्या है minus 1 तो यहाँ पर आप ये याद कर सकते हैं कि 1 by i square बोलिए चाहिए i square बोलिए दोनों ही case में इसकी value क्या होती है minus 1 इस तरह से 1 by i के उपर कोई power होगा तो आप इस तरह से भी सारे value को निकाल सकते हैं फिलहाल जिसको जिसको हमें ऐसा घेर रखे हैं वो सारे value तो आप जरूर रट्टा मार लें फिर से i is equals to root under minus 1 i square is equals to minus 1 i q is equals to minus i and i to the power 4 is equals to 1 1 by i is equals to minus i और i square के जैसा ही 1 by i square और दोनों की value क्या minus 1 तो एक बार इनका आप screen shot ले ले जैसे जैसे हम घेर रखे हैं ओके ओके बच्चो तो अभी तक आप i के कुछ power को note कर चुके हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि आप मुझे निरास नहीं करेंगा और आप याद भी कर लेंगे एक बार हम दोख सब को मिलके हैं revision कर लेते हैं आई के कुछ powers को तो यहाँ पर i की जो value थी वो root under minus 1 i square आप भी बोल सकते हैं लिख सकते हैं साथ में revision के लिए i square minus 1 i q की value minus i i to the power 4 is equals to 1 यह बड़े काम की चीज है और 1 by i की value वही है जो i q की है यानि की minus i और 1 by i square की value है जो वही है जो i square की value है यानि की minus 1 तो यह कुछ value को आप कर ले याद अपने दिमाग में रख ले अब इसका फाइदा क्या होगा इसका फाइदा यह है कि i की उपर चाहे जितनी भी बड़ी power दे दी जाए और आपको अगर 4 का table याद है तो आप उसको बिना paint टच किए आप question को solve कर सकते हैं लेकिन paint टच नहीं करना ऐसी बात नहीं है paint नहीं touch कर सकते हैं मतलब है कि आप कम से कम paint के इस्तमाल से आप solve कर सकते हैं एक बत और समझे है आज हम i के power को solve करने बता रहे हैं तो आप इसको एक question के तरह मत लिजे कि यह question हम solve कर रहे हैं यह just आपके आने वाले topic का एक basic होगा तो यह सब को हमें basic के तरह ही पढ़ेंगे ऐसा नहीं कि पुरा detail solve करके निकालेंगे तो रहत जंप मार के value को निकालना सीखेंगे अगर हम यह आप आई की उपर power दे दे 3, इसके उपर कोई power दे जाए 3, 2, 6, 8, 4, 7 इतनी बड़ी power कर हम दे दे तो आपको घबराने की कोई जरूवत नहीं है यह हमारा मदद करेगा I to the power 4 is equals to 1 हमारी मदद करेगा कैसे आप इस 3, 2, 6, 8, 4, 7 चलिए हम पहले एक तो छोटा कर देते हैं 3, 2, 6, 8 को करेंगे 4 से divide 4 से divide क्यों आपको कारण बताऊंगा तो यहाँ पर आप इसको 4 से divide करेंगे 8, 4, 7, 32 यह हमारा पुरा cancel हो गया फिर मा लिजे यह 6 उट रहा 6 हो गया फिर हमने यह 0 उता रहा यह 8 हो गया 6 आया तो 4, 1 जा 4 यह नीचे 2 आया फिर 8 और 7, 4 जा 28 यहाँ पर हमारा remainder 0 बसता है तो इस 3, 2, 6, 8 को हम कैसा लिख सकते यह ध्यान से देखिए i to the power 4 के power में लगा सकते 8, 1, 7 into i to the power यह remainder 0 तो इस 3, 2, 6, 8 को जब हम ऐसा divide किये तो divide करने बाद 3, 2, 6, 8 को हम i to the power 4 to the power 8, 1, 7 इन दोनों को आप multiply करेंगे तो 3, 2, 6 जट आएगा और 7 में i के उपर में remainder लगा दिया गया यानि कि बहुत ध्यान से देखेंगे i to the power 4 की value क्या है 1 और मैंने आपका भी पताया ना कि 1 के उपर चाहिए आप कितनी भी power लगा दें 1 को कोई फरक नहीं पड़ता है और 1 को किसी से multiply कर दें उसको कोई फरक नहीं पड़ता है इसका मतलब अगर हम यहां one put करेंगे अगर यहां one put करेंगे तो one के उपर 8, 1, 7 कोई फरक नहीं है और उसको इससे multiply करेंगे तो कोई फरक नहीं पड़ता है इसका मतलब हमें यह लिखने की कोई जरूवत ही नहीं है हमारे काम का सिर्फ कौन होगा यह remainder कि हमारे सेसफल, हमारे remainder कितना बचता है तो यह कितना बच सकता है तो यह 0 हो सकता है यह 1 हो सकता है यह 2 हो सकता है यह 3 हो सकता है ना तो यह 3 से ज़ादा हो सकता है ना तो यह 0 से कम हो सकता है तो हम इन सभी का power हम याद रगे अब देखिए I to the power 0 की value आपको पता है कि किसी के उपर यह दी power 0 की value क्या होगी 1 तो I के उपर 0 की value क्या होगी 1 तो इस तरह से I to the power 3, 2, 6, 8 की value क्या होगी 1 आपको देखी मैं कुछ और भी example बताऊंगा आपको यह करने की जरूत नहीं है आप बस divide करें जैसे I to the power 4, 2, 3, 6, 1 इतनी बड़ी power दे गई अब अगर आप 4 से divide करना जानते हैं 4 से क्यों करना है क्योंकि जितना power 4 convert कर देगा 1 को हमें उसकी कोई जरूत नहीं है अब यह देखेंगे 4 तो हमारा cancel हो जाएगा यह हमारा 23 तो 5, 4 जा 20 ज़र करते चलें 4, 2, 3, 6, 1 इसकी practice कर लें तो कि आगे चल करके यह आपको बहुत बार आएगा और वहाँ पर में इसे detail में solve नहीं करेंगे just jump और वो अगर आप नहीं किये तो आपका mathematics slow हो जाएगा तो आप यह 4 से divide करें आपको कोई divide करके दिखलाने जोर्त नहीं है 4 तो हमारा cancel हो जाएगा 23 में हमारा 20 चला जाएगा बचेगा 3, 3 के साथ आएगा 6 और 36 हमारा पुरी तरह 4 से cancel हो जाएगा, remainder क्या बचेगा हमारा 1, तो इसको आप लिख सकते हैं I to the power 1, अब आप जितने speed से इसको आप divide करके remainder निकाल पाएंगे, वो speed आपकी पहचान बनेगी I के power को solve करने की, तो I to the power 1 की value क्या होगी, I to the power 1 की value I होगी, इसे हम root under minus 1 नहीं लिखेंगे, वो तो उसकी value थी, लेकिन लिखेंगे हम I ही, अब आप ये समझ चुके हैं कि I के पर चाहें जितना बड़ा भी power दे दिया जाएं, जितना बड़ा भी power दे दिया जाएं, आपको क्या करना है आपको उसको force divide करना है, और आपको निकालना है successful remainder, और वही आपको I के उपर लगाना है, अब ये remainder इसके अलाबा तो कोई बच नहीं सकता है तो हम ये देख चुके हैं कि I के उपर ये पावर, I के उपर ये पावर 0 हो, तो उसकी value 1 I के उपर ये पावर 1 हो, तो उसकी value I, I के उपर ये पावर 2 हो, तो ये हम already याद कर चुके हैं, और I to the power अगर 3 हो तो minus I, आप कुछ example को आप भी try करें जैसे question मैं फिर से या बनाता हूँ I to the power 9, 8, 3, 2, 6, 4 इतनी बड़ी पावर तो घवरानी के तो कोई जरूवत है नहीं क्योंकि आप 4 का table तो कम-कम याद कर ही चुके होंगे तो यहाँ पर आप ज़रा देखे cancel करें, 9 है तो इसका मतलब यह तो पूरा का पूरा cancel हो जाएगा फिर 6 को करें 4 से डिवाइड 4 बन जा 4, 2 बचेगा और यह 24, यह सब cancel होके I के पावर बें 0 और I to the power 0 की value 1 यानि कि जितना भी बड़ा पावर क्यों ना दे दिया जाए आप छोड़ा चेक कर लेंगे, उसको आप करेंगे 4 से डिवाइड और आप निकालेंगे रिमेंडर और डारेक्ट यह लिखने एक कोशिस करेंगे फिर से देख लें, यहाँ पर आपको 9 दिख रहा है देखिए, यह 9 लिखा है तो 9 का जब 4 से डिवाइड करेंगे तो 1 बचेगा, फिर आपको 18 दिखेगा 18 में 16 चला जाएगा तो 2 बचेगा, 2 के बाद आपको दिखेगा 3 तो 20 चला जाएगा, तो 3 बचेगा 32 तो पूरा का पूरा कैंसिल हो जाएगा फिर 6 तो यह आपका 4 कैंसिल होगा, तो 2 बचेगा और 24 हमारा 4 से पूली तरह cancel हो जाएगा और remainder बच्चे का 0 और 0 की value 1 i to the power 0 की value 1 तो आप ये सबसे पहले practice कर लें ताकि आप complex number में उड़ सकें कोईकि चलने वाले उस मुकाम को हासल नहीं कर पाएंगे जो मुकाम उड़ने वाले कर सकते हैं तो ये आप सबसे पहले आप कर लें इसको practice कर लें और इसके अधार पर हम दो next video में पहले होताब अच्छे से practice कर लें next video में चुकर ये video बहुत बड़ा बन जाएगा तो आप आपको लगातार video देता रहूंगा तो आप इसको practice कर लें कि आप I के किसी भी power को solve कर सकते हैं अच्छा हाँ negative होगा तो क्या होगा power ये भी आपको मन में आ रहा होगा तो एक property आप जानते हैं कि x के power में minus n है तो इसको 1 by x 3 power n भी किया है सकता है तो negative को positive में convert कर दिया जाएगा यदि यहाँ दिदी जाए i to the power minus 3 to 7 तो आप इसको positive में convert कर दें या फिर आप minus को पहले आप ignore करें पहले तो आप minus को ignore करें तो आप क्या देखेंगे minus है 32 पूरा cancel हो जाएगा और यहाँ बचेगा 7 इसमें 4 cancel तो यहाँ बचेगा 3 तो i के power में minus 3 अब आप इसका असर देखें तो यह नीचे आजाएगा 1 by IQ उसके बाद आपको पता है कि 1 को आपको क्या करना है 1 आपको value पता है कि 1 की value i to the power 4 नीचे IQ और इसका answer क्या जाएगा i तो अगर power negative हो तो पहले negative को आप नहीं देखें नजर अंदाज करें और remainder निकाले और जब remainder आ जाए तो यह छोटा सा step यूज़ करके आप किसी भी power को कर सकते है solve तो अगर आप complex को best तरीके से पढ़ना चाहते हैं कि मतलब हमारा एक भी question ना तो गलत हो और एक भी question ऐसा ना हो जो ना बने तो first of all आपको इस वीडियो को सीख करके practice करका रखना पड़ेगा और next वीडियो में इसके आगे के step हम करेंगे ओके बाबाई